पुजनी पिता आनन सिंग बिस्ट का लंबी मिमारी के बाद एम्स नईदिली में नितन हो गया समचार सुनकर गोरखनात मंदिर परिवार द्वारा एक शोक सभा का आयोजन किया गया जिसमें कार्यालाय सचिव द्वारिकानातिवारी ने शोक संदेश परकर उपस्थित सभी नाथ संप्रदाय के योगी साधू, संत, धर्माचार एम करमचारियों को सुनाया इस शोक सभा में स्रीगुरखनात मंदिर के परदान पुजारी, योगी कमलनात, योगी धर्मेंदरनात, योगी सूरदनात, योगी दिनेशनात, विरेन सिंग, दिविकुमार सिंग, विने गौतम, आनंद गुपता, दुर्गेश बजाज, जैप्रकास सिंग, गनेस, खज रमापती प्रसाद, बलराम सहदेव, लक्षमर नारंग, बच्चन सिंग, गणेस्तिवारी, अमित किशरवानी, दिलीप कुमार मुदलवान, भगशर्मा, मुहम्मद यासीन, मुहम्मद जाकिर अली, वारिस आदी ने दो मिनट का मौन रखकर उनकी आत्मा की शांती के लिए उन्हें स्वतांजली अपित की इस बार में मीडिया कर्मियों से बाद करते हुए गोरखनात मंदिर के कार्याल है सची, द्वारकर नात्तिवारी ने बताया तरी आनन सिंग भिष्टी जी के निभेंग के समाचार सुनका गोरखनात मंदिर परिवार को हर दिक तुख हुआ दिसंबर 1913 मेरे में गोरखपूर गोरखनात मंदिर पधारे थे, उस समें हम सरी लोग उनसे धेट बुलाकात हुई वे एक धैर्मान, सरल, बर्दभासी तता अस्पष्टवादी सुखाव के थे महराज जी के बारे में जब हम लोगों ने पूछा तो वे निर्धिक्ता के साथ या कहे कि हमारे पुरे परिवार काया स्वभाग्य है कि गोरखपीट, गोरखनान दिर, गोरखपूर में कार करने का आउसर मिल रहा है भगवान गोरखना जी से वे प्रात्षना की कि वे अपने इस महान संकल्ब में सन्यासी के रूम में सफल हूँ यद्यपवे इधर महीनों से बीमार चल रहे थे, हम लोग बराबर ही उनके स्वास के बारे में जानकारी लेते रहे एक आएक टेलफून द्वारा ज्यात हुआ कि उनका निधन हो गया है यह जानकर मंदिर परिवार अस्तर रह गया महायोगी गोरगनाजी से मंदिर परिवार क्या प्रार्शना करता है कि उनकी परिवार को इस महान दुख की घड़ी में इस महान दुख को सान करने की सक्ति दें तथा उनकी आत्मा को सांती प्रदान करें इस अउसार पर संपूर्ण मंदिर परिवार दो मिनट खड़े होकर उनकी आत्मा की सांती हित सधांजर अर्पित किया